नमस्कार। फॉरेस्ट लेजिस्लेशन में हम लोग अभी तक तीन क्लास देख चुके हैं। तीन में जो हमने फॉरेस्ट पॉलिसी और फॉरेस्ट एक्ट से रिलेटेड जो भी मेजोरिटी चीज़ें हैं वो देख चुके हैं। केवल घूम फिर के एक ही चीज़ बची हुई है, वो है अपना Wildlife Protection Act 1972। केवल यही बचेगा और जल्दी हो जाएंगे। तो यहाँ पर ये अपने चार पिलर जो है वो यहाँ आके कंप्लीट हो जाएंगे। इसको हम लोग जो अपना नेक्स्ट टॉपिक है वाइल्ड लाइफ बायोलॉजी उसमें डाल लेंगे। पहले बकाया की चीज़ें बाद में डिस्कस की जाए, पहले हम लोग इस एक्ट को समझ लेते हैं। Wildlife Protection Act या वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 कब आया? इंदिरा गांधी जी के टाइम पर। वाइल्ड लाइफ और Forestry के कंजर्वेशन में सबसे ज़्यादा जो काम किया है वो किया है इंदिरा गांधी जी ने। ये बोल सकते हैं कि उस टाइम पे जो डिमांड थी उसकी और उनने उसे फुलफिल किया। शायद कोई दूसरा प्रधानमंत्री होता तो वो भी यही करता, होता है थोड़ा बहुत ऊंच नीच हो सकता था, उनसे कम कर सकता था या ज़्यादा कर सकता था। सबसे ज़्यादा काम उन्होंने किया। और उनके बाद अगर आप नज़दीक में सेकंड अगर कोई प्राइम मिनिस्टर देखेंगे तो वो आते हैं अपने अटल जी। करंट गवर्नमेंट में भी चल रहा है, लेकिन एक जो एरिया है वो सबसे ज़्यादा इंदिरा गांधी जी का है, फिर अटल जी के टाइम का है। तो उस टाइम पे ये प्रधानमंत्री थे। वाइल्ड लाइफ स्टेट सब्जेक्ट था, राज्य सूची का है। अभी ये सेंटर या समवर्ती सूची में कभी नहीं है। सेंटर लिस्ट में कभी हुआ करता था 1935, आप लोगों ने इतिहास में पढ़ा होगा कि 1935 के इंडियन जो है India Act, Government of India Act 1935, उसके तहत इसे राज्यों को ट्रांसफ़र कर दिया गया था। तब से ये राज्य का विषय था। देश आज़ाद हो गया तब भी इसे राज्य सूची का ही विषय रखा गया। तो जब ये 72 में थे तब ये राज्य सूची है, इवन, इवन समवर्ती सूची में भी अभी नहीं है ये। तो इस सब्जेक्ट पे जो भी नियम कानून कायदे बनाएंगे वो राज्य ही बनाएंगे, केंद्र नहीं बना सकता। हालांकि संविधान में ये प्रोविज़न है कि अगर राज्य जो है वो रिक्वेस्ट करें, वो सेंटर से बोले कि माई बाप ये विषय ऐसा है कि हम इस पर कानून तो बना दें लेकिन हम उसे कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, या हम दो तीन स्टेट चाहते हैं कि आप हमारे लिए कानून बना दो, हम उसे मानने को तैयार हैं, तो केंद्र जो है राज्यसभा के थ्रू कानून बना सकती है। क्योंकि वन्य जीव ये ऐसा सब्जेक्ट है जो एक स्टेट के अंदर कंट्रोल करना मुश्किल है। मान लीजिए मैं यूपी में हूँ और यूपी में सपोज यूपी प्रशासन एक कानून पारित कर देती है कि अगर आपने किसी जंगली जानवर को कोई डंडा मार दिया, पत्थर फेंक के मार दिया, आपको पाँच साल की जेल की सजा होगी। उदाहरण के लिए मैंने क्या किया, पत्थर फेंका और पता पड़ गया पुलिस को कि इनने पत्थर फेंका, इसे पाँच साल के लिए अंदर डालना है। पुलिस पीछे भाग रही है, मैंने जस्ट बॉर्डर क्रॉस किया और मैं एमपी में आ गया। अब मध्य प्रदेश में उस क्राइम के लिए कोई सज़ा नहीं है, तो यहाँ पर कुछ होने वाला नहीं है। यहाँ पुलिस मुझे किस सज़ा के तहत पकड़ लेगी? या फिर अगर यहाँ पर है तो यहाँ बहुत ही लो है, वो सामान्य पकड़ लेंगे, दो सौ पाँच सौ रुपये लेंगे, एक दो दिन जेल में डाल के निकाल देंगे, बहुत ही कम सज़ा है। तो ऐसे केस में जो वन्य जीव से रिलेटेड जो अपराध हैं उन्हें रोकना संभव नहीं हो पाता है। तो यहाँ पर स्टेट जो है उनने रिक्वेस्ट की एक टाइप से सेंटर से कि आप एक काम करिए, आप अधिनियम बनाइए, हम उसे अंगीकृत कर लेंगे। लेकिन इस टाइप के जो अंगीकृत वाले जो अधिनियम है उनके साथ कुछ दिक्कतें हैं। पहली बात, सेंटर अधिनियम बनाएगा और ये पूरे देश पे लागू नहीं होगा, ये केवल उन्हीं राज्यों पे अप्लाई होगा जिन्होंने इसे अडॉप्ट कर लिया या जिन्हें एक्सेप्ट कर लिया, यानी कि उसे अंगीकृत कर लिया। उनने कही ठीक है हम मान रहे हैं इसे, तो केवल उन्हीं राज्यों पे होगा। दूसरा, ऐसा नहीं है कि वो राज्य आज मान ले और कल बोले नहीं मज़ा नहीं आ रहा, हम तो तुमसे बाहर जाना चाहते हैं। तो एक बार मान लिया तो मान लिया, अब ये तुम्हारे डेली का काम नहीं है कि आज हम मानेंगे कल नहीं मानेंगे। जैसे सीबीआई का आप लोगों ने न्यूज में सुना होगा, वेस्ट बंगाल या आसाम, ये इस टाइप से गवर्नमेंट बोलती रहती है, हम मानेंगे एसबीआई, हमने अधिकार नहीं दिया, हमारे यहाँ नहीं आएगी। तो ये चीज़ें एक बार एक्सेप्ट कर लिया कर लिया, ऐसा नहीं होता है कि आज इधर हो कल उधर हो, लोटे की तरह नहीं घूमते हो। दूसरा, सेंटर ने अधिक जो एक्ट बनाया है वो उसी स्टेट को अप्लाई होगा जो अडॉप्ट करेंगे, लेकिन इसमें जो भी बदलाव होंगे वो सेंटर ही कर सकता है, क्योंकि बनाया किसने ऊपर है। ये ऐसे समझ लिए कि आपके घर में दस लोग हैं, दस छोटे-छोटे बच्चे हैं, उनने अपने दादाजी से बोला कि आप कोई नियम कानून बना दो जिससे हम लोग सही से खेल सकें। अब वो नियम कानून जो दादाजी ने बनाए हैं वो उन्हीं बच्चों पर अप्लाई होंगे जो उनकी बात को मान लेंगे कि हाँ हम मानते हैं। और एक बार इनने मान लिया तो फिर इसका मतलब ये नहीं कि सवेरे मान लिया शाम को बेईमानी कर जाए, वो मान लिया मतलब मान लिया। और उन नियम कानूनों में कोई भी सुधार की जो गुंजाइश है वो दादाजी के पास ही है। आप रिक्वेस्ट कर सकते हो कि ये नियम में मज़ा नहीं आ रहा, इसमें ऐसा होना चाहिए, लेकिन जब तक वो सुधार नहीं करते तब तक आपको उसी हिसाब से चलना पड़ेगा। तो इस टाइप से wild life protection act wild life के क्राइम को रोकने के लिए इंदिरा गांधी जी लेके आई। कब? बहत्तर में। तो कई बार पूछा गया कि किसकी गवर्नमेंट लेके आई? इंदिरा गांधी जी की। इन्होंने बाद में क्या किया, बयालीसवां संशोधन किया, फोर्टी सेकेंड नंबर का संवैधानिक संशोधन कब किया गया? उन्नीस सौ छिहत्तर में, सेवेंटी सिक्स में।
इसके अंतर्गत वाइल्ड लाइफ और फॉरेस्ट को जो समवर्ती सूची है उसमें डाल दिया गया है, राज्य सूची से समवर्ती सूची में। यानी कि अब इस पे केंद्र भी कानून बना सकता है और राज्य भी बना सकते हैं। एक ही सब्जेक्ट पे दोनों लोग ही अब कानून बना सकते हैं। और अगर बाई चांस ऐसा हो कि कोई एक पर्टिकुलर इशू था जिस पर केंद्र ने भी बनाया, राज्य ने भी बना दिया, तो उस केस में केंद्र का ही कानून वहाँ चलेगा, राज्य का नीचे दब जाएगा उसमें। अब ये जो 76 का संशोधन हुआ था, इसमें इंदिरा गांधी जी ने जो अपने डीपीएसपी है, directive principle of state policy, राज्य के नीति निर्देशक तत्व और अपनी कुछ जो जिम्मेदारियां हैं संवैधानिक ड्यूटीज़, उनको भी ऐड किया था। उन ड्यूटीज़ और डीपीएसपी में इन्होंने दो आर्टिकल ऐड किए हैं, आर्टिकल 41, 48 ए, आर्टिकल 48 ए और आर्टिकल 51 ए जी, ए जी ओ जी लो जी सुनो जी, ऐसे कुछ कर लेना, रट्टा मार लेना। इसमें क्या बोला कि constitution say that state shall endeavour the protection and improvement of environment and safeguard the forest and wildlife, कि ये राज्य की जिम्मेदारी है कि वो वन और वन्य जीवों और पर्यावरण की सुरक्षा करे, रक्षा करे। ये राज्यों की जिम्मेदारी है। किसके अंदर बोला गया? 48 ए के अंदर। इक्यावन ए जी जो है उसमें लोगों पे एक फंडामेंटल ड्यूटी दे दी गई है कि इनका अपनी जिम्मेदारी है कि हम फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ की रक्षा करेंगे, संरक्षण देंगे। ये ऐसे दो संवैधानिक प्रोविजन है जो इस एक्ट में तो नहीं लिखे गए हैं, लेकिन आपको संविधान में बाद में ऐड किए गए, क्योंकि एक्ट पहले आ गया था, संविधान में इस संशोधन करके बाद में ऐड किए गए, तो एक्ट में न लिखना संभव ही वाली बात है ही नहीं। एक्ट शुरू होता है हमेशा तो वो उस उद्देश्य से शुरू होता है कि ये एक्ट हम क्यों लेके आ रहे हैं। तो ले आने का जो उद्देश्य है वो यहाँ पर लिखा हुआ है कि हम वाइल्ड लाइफ, बर्ड्स और प्लांट्स जो है उससे रिलेटेड जो भी मुद्दे हैं उनको देख, उन्हें हैंडल करने के लिए, और पर्यावरण और ये जो वाइल्ड लाइफ है, इकोलॉजिकल एनवायरमेंटल सिक्योरिटी वगैरह है, उनके लिए ये जो उद्देश्य है इस अधिनियम को ले आने के लिए, आपको एक तो इन्हें ठीक से पढ़ लेना। यहाँ ये हिंदी में रहे, यहाँ उद्देश्य रहे आपके, और ये आर्टिकल रहे, इन्हें दोनों पे ध्यान देना है। दूसरा, जैसे कि सब सभी अदर एक्ट होते हैं उसी टाइप से ये वाइल्ड लाइफ जो एक्ट है ये भी कुछ चैप्टर में बटा होगा। तो इसमें सात चैप्टर हैं टोटल।
और हर चैप्टर के अंदर कुछ सेक्शन होंगे, तो ऐसे टोटल जो सेक्शन है वो 66 सेक्शन है। जैसा हम लोगों ने इंडियन फॉरेस्ट एक्ट 1927 पढ़ा था, वैसे ही आपको यहाँ ध्यान देना है। एक एक करके हम लोग इनके चैप्टर पढ़ेंगे, किस चैप्टर के अंदर कौन कौन से सेक्शन काम किए हैं वो पढ़ेंगे। चैप्टर के आपको नाम पे ध्यान देना है और किस सेक्शन के अंदर क्या प्रोविजन है, जो भी इंपॉर्टेंट है वही याद रखना है। इस टाइप से हम जाएंगे। इसमें जब ये एक्ट आया था उस टाइम पे इसमें 7 चैप्टर थे और अभी भी हम सात ही मान के चलेंगे। चैप्टर तो बढ़ गए हैं इसमें और चैप्टर ऐड हुए हैं, लेकिन दिक्कत क्या आती है, देखो आप सिंपल सी तरीका समझो। पहले हुआ करता था मान लो चैप्टर 1 2 3 4 5 6, गवर्नमेंट बाद में आती है उसने क्या कर दिया, चैप्टर 3 डिलीट मार दिया। एक नया चैप्टर लेके आ गए चैप्टर टू ए, टू है, फिर टू ए है, फिर टू बी है, फिर टू सी है। अब ये क्रम चल रहा है आजकल। अब आप इन्हें कितने चैप्टर गिनोगे? टेक्निकली बोला जाए तो आप बोल सकते हो कि 1 2 3 4 5 6 7 8, तो टोटल चैप्टर कितने हुए 8। लेकिन यहाँ पर नंबरिंग इस टाइप से हो रही है कि भाई 1 2 है और यहाँ पर 3 तो गायब ही हो रखा है। ऐसा ही सेक्शन के साथ है, बहुत सारे सेक्शन डिलीट मार दिए गए, बहुत सारे नए सेक्शन ऐड कर दिए गए। वो नंबरिंग क्यों एडजस्ट नहीं की जाती है कई बार, जैसे कोई सेक्शन था पहले इसमें 44 नंबर का, इसे डिलीट मार दिया गया, तो आप ये बोल सकते हो कि डिलीट क्यों मारा गया, इसकी जगह कुछ नया लिख दो जो आपको नया अपडेट डालना था, नंबरिंग पूरी बनी रहने दो। ये इसलिए नहीं किया जाता है क्योंकि मान लो पहले उस सेक्शन के अंतर्गत कोई काम किया गया हो, किसी को सज़ा दी गई हो, अब उस सेक्शन की परिभाषा बदल दोगे तो मुझे, मैं तो आज के हिसाब से पढ़ा दूंगा, 20 साल पुराना कोई केस आया तो मैं आज के हिसाब से उस सेक्शन को ध्यान में रख करके डिसाइड करूंगा, पता पड़ेगा कि भाई तब तक तो वो अलग ही मुद्दा था। तो इसलिए वो सेक्शन को जैसा है डिलीट भले ही मार दो, लेकिन उसके नंबर के साथ छेड़खानी नहीं की जाती, हम नंबर अलग से जनरेट कर लेते हैं। तो इस टाइप से ये वन्य जीव अभ्यारण्य जो अधिनियम है, जब ये आया आया था उस टाइम पे इसमें जो ओरिजिनल चैप्टर और सेक्शन थे वही याद रखने होते हैं हमें। अब इसका कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं, फिर हम लोग एक एक करके इसके चैप्टर पढ़ेंगे। पहला question, under which of the following article, किस आर्टिकल या किस अनुच्छेद के तहत, जो अपनी भारतीय संविधान का है, किस अनुच्छेद के तहत फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ है उसको हम सेफगार्ड, उसकी सुरक्षा करने का हमें उत्तरदायित्व वगैरह दिया गया है। तो वो कौन सा मिल जाएगा आप उनको यहाँ, under which of the following article the Indian constitution safeguard the forest and wild life of country has been in. भाई यहाँ पर दिक्कत क्या है, अपना आर्टिकल 48 ए और 51 ए जी दोनों ही आर्टिकल यहाँ पर आ जाते हैं आपके।
यहाँ पर ये तो नहीं बोला ना कि डीपीएसपी है या फंडामेंटल ड्यूटी है, हालांकि ड्यूटी है इसमें तो हम लोग बाय लार्ज अड़तालीस ए पे जाएंगे, क्योंकि वो एक्चुअल में सीधा सीधा गवर्नमेंट को बोल रहा है कि आपको ये करना है। यहाँ पर क्वेश्चन है स्टेट सेल इंडीवर, फिर वही है कि स्टेट को एक टाइप से जिम्मेदारी है कि स्टेटों को ये करना चाहिए, और फिर आपको बकाया की चीज़ें समझ में आ गई कि वो क्या लिख रहे हैं। तो वो अपना एजी वाला जो है, अड़तालीस ए वाला है, उसे डीपीएसपी वाला राज्यों के नीति निर्देशक था, तो वो वहाँ पूछ लिया है इन्होंने। वैसे यहाँ पर क्वेश्चन है, पूछा गया है कि Wildlife Protection Act है, मैं फिर अगेन बता देता हूँ जिससे आगे अपन को दिक्कत ना हो। ये अलग-अलग क्वेश्चन होते हैं, कई बार क्वेश्चन आते हैं, सेम क्वेश्चन है। कई बार वो पूछते हैं कि ये जैसे देखो Wildlife Protection Act है, वो कब इनेक्टेड हुआ, मतलब कब लागू किया गया। कभी पूछेंगे वो कि कब वो बनाया गया, फॉर्मुलेट हुआ। कई बार पूछेंगे कब कम इनटू एग्जिस्टेंस। अब ऐसे दुनिया भर के क्वेश्चन है, मैं एक ही टाइप के क्वेश्चन को आपको पच्चीस बार कराऊँ कोई फ़ायदा नहीं है। तो बेहतर है ये पच्चीस क्वेश्चनों को इकट्ठा कर दो, बस जो टर्मिनोलॉजी का जो तुम्हारी दिक्कत थी वो स्लैश करके तीन चार टर्म लिख दो कि भाई ऐसा ऐसा कुछ ये बकलोली करके पूछ लेते हैं, बकाया की चीज़ें वही है। तो ऐसे आप फिर अब मैं इनेक्टेड इन पर नहीं करूँगा, आपको समझ में आ जाएगा। तो Wildlife Protection Act कब आया, सीधा सा है बहत्तर अपना निकल आया। Wildlife Protection Act is applicable to, कहाँ कहाँ एप्लीकेबल होता है पूरा। अब जम्मू कश्मीर वाला कोई मुद्दा ही नहीं है। हुआ क्या, जब ये आया तो ज़्यादातर धीरे धीरे राज्य, क्योंकि कांग्रेस गवर्नमेंट ही थी राज्यों में, सेंटर लेके आई और राज्य जो है वो हल अडॉप्ट कर लेते थे अगले दो चार मंथ में। या आप बोल सकते हो कि सेंटर और स्टेटों के बीच में स्टार्टिंग में ज़्यादा दिक्कतें इसलिए नहीं हुई क्योंकि सेंटर में भी कांग्रेस थी और राज्यों में भी कांग्रेस थी, तो इनके बीच में कभी वो स्टेट और सेंट्रल लिस्ट में कोई दिक्कतें आ रही, ऐसा कोई दिक्कतें होती ही नहीं थी। ये कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुए सेवेंटी के बाद, जब राज्यों में अपोजिशन की गवर्नमेंट बनना शुरू हुई, तब ये सब्जेक्ट के इशू खड़े होते हैं इनके। अब यहाँ पर क्या है, किस में नहीं होगा एक्सेप्ट, तो ये क्वेश्चन आज के टाइम के लिए तो वैलिड ही नहीं है, क्योंकि अब ये जम्मू कश्मीर रहा ही नहीं है तो मुद्दा ही नहीं है। तो अब आज के टाइम पे कहाँ है, होल इंडिया, पैन इंडिया है, कोई एक्सेप्शन ही नहीं है आपके। Wildlife Protection Act comprise of how many chapters and section, ये इनने पूछा है। ये जैसे अठारह का है, एक्चुअली इक्कीस में क्वेश्चन हुआ है, और ये बीस का जो है एग्जाम का नाम है, ये बाईस में क्वेश्चन पेपर, ये पेपर ही बाईस में हुआ है। टोटल कितने हैं, सात चैप्टर हैं अपने और छियासठ सेक्शन है। ठीक है भाई।
अब देख लेते हैं इसके जो सात चैप्टर हैं, एक एक करके चैप्टर पढ़ना है। सात ना पढ़ के आपको थोड़ा ऊपर नीचे हो जाते हैं, तो ध्यान से समझना है। पहला चैप्टर क्या है, सिंपल सा है, नाम होता है प्रिलिमिनरी, प्राथमिक जो बेसिक होता है। उसके अंदर क्या होंगे, दो सेक्शन होते हैं। पहले सेक्शन में लिखा जाता है इसका नाम, कितने एरिया पे ये लागू होगा और कब लागू होगा। ये तीन चीज़ें नॉर्मल है। पहले में इसका नाम क्या होता है, तो बोला जाएगा कि ये एक्ट जो है वो Wildlife Protection Act 1972 के नाम से जाना जाएगा। इसका एक्सटेंड जो है किस एरिया पे ये लागू होगा, तो पहले लिखा जाता था whole India except Jammu and Kashmir, लेकिन अब जम्मू कश्मीर का अपने लिए मुद्दा है नहीं, तो अपना पूरा होल इंडिया हुआ। मैंने यहाँ पर केवल इसलिए लिखा है यहाँ पर कि कई बार लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसमें तो ऐसा लिखा है, अब वहाँ कोई जब स्टेट ही नहीं है किस बात का एक्सेप्शन, तो पूरा रहेगा। जितने भी अपने एक्ट हों जिनमें भी एक्सेप्शन चलता था, वो एक्सेप्शन का मुद्दा ही खत्म है। कब आया? 9 सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर। ये 9 सितंबर 1972, इसे रट्टा मार लो। ये स्टार लगा रखे हैं तो कभी कभी मन होता है जैसे कि बहुत आ रहा है क्वेश्चन तो स्टार लगा दो, ये सब आए हुए क्वेश्चन होते हैं। फिर इसका सेक्शन टू होता है। इसमें क्या है, बहुत सारी इस एक्ट में बहुत सारे टर्मिनोलॉजी यूज होती है। वो सारी टर्मिनोलॉजी के कैप्टिव एनिमल क्या होते हैं, एनिमल क्या होते हैं, हैबिटेट क्या होता है, प्रोटेक्टेड एरिया क्या होते हैं, ऐसे ही चलते रहेंगे। इसमें कुछ टर्म है, ये इसका हिंदी वाला रूपांतरण है। इसमें टर्म क्या है, टैक्सीडर्मी, वेरमेन और स्पेसिफाइड प्लांट। जब ये बहत्तर में Wildlife Protection Act आया था तो ओरिजिनली ये एक्ट केवल एनिमल को टारगेट करके ले आया गया था, प्लांट्स को हमने छोड़ दिया था। लगा था कि शायद वो इतनी अभी ज़रूरी मुद्दा नहीं है। बाद में हम लोगों ने उन्नीस सौ इक्यानवे में ये एक्ट कब आया, उन्नीस सौ बहत्तर में। बहत्तर के बाद इसमें बीच बीच में बहुत सारे संशोधन किए गए। उन्नीस सौ बहत्तर के बाद बहुत सारे संशोधन किए गए। उनमें एक मेजर संशोधन हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में, दो हज़ार तीन में, दो हज़ार छः में। इससे पहले भी बहुत सारे छः सात बार संशोधन किया जा चुका है इसमें। इक्यानवे में इन्होंने क्या किया कि हम लोग ये एक्ट को अभी प्लांट के लिए अप्लाई नहीं करते हैं, तो एक काम करते हैं, एक चैप्टर जोड़ दिया गया है प्लांट से जो रिलेटेड, उनको भी संरक्षण मिले, वो भी इक्यानवे में ही जोड़ा गया है। हम लोग ये अमेंडमेंट पे बाद में बात करेंगे, अभी फिर पता पड़ा कि हम लोग आगे निकल जाते हैं, मेरा कंटेंट छूट जाता है। वहाँ पर हम लोगों ने एक प्लांट की लिस्ट जोड़ दी है।
उसी टाइम पे हमने central zoo authority, central zoo authority को जोड़ा था, तो ये इक्यानवे में जोड़ी गई। तो स्पेसिफाई प्लांट मतलब वो प्लांट जो इसमें क्या है, चैप्टर के बाद लास्ट में एक लिस्ट बनाई जाती है, उसे बोला जाता है शेड्यूल। तो इसमें इस एक्ट के अंदर छः शेड्यूल है। कितने शेड्यूल है टोटल? सिक्स। उनमें जो फिफ्थ नंबर का शेड्यूल है वो प्लांट, सॉरी जो सिक्स नंबर का शेड्यूल है वो सबसे लास्ट में जोड़ा गया और उसी में प्लांट्स को डाला गया। ठीक है, अभी सिक्स शेड्यूल है इस एक्ट में। कितने चैप्टर हैं? अपने सात चैप्टर, छियासठ अपने सेक्शन है और ये सिक्स शेड्यूल है। सिक्स शेड्यूल में प्लांट डले हुए हैं। इसी में आता है टर्म टैक्सीडर्मी। टैक्सीडर्मी क्या होती है? ये जो एनिमल्स है ना, जिन्हें हम लोग मार करके स्टफिंग कर देते हैं, ये इस टाइप के आपने देखी होंगे, इसे बोलते हैं टैक्सीडर्मी। टैक्सॉन उसका डर्मी, डर्मी का मतलब स्किन। तो टैक्सीडर्मी जो है वो ये है स्टफिंग ऑफ एनिमल, ये पूछा गया कई बार। वर्मिन, अब मैं आगे बताऊंगा कि जो जानवर है इनकी कैटेगरी जो शेड्यूल है उनके नाम दे रखे हैं। अब आपके पास बहुत सारे टाइप के जानवर हैं, आपको जिन्हें सबसे ज़्यादा प्रोटेक्शन की ज़रूरत है आप उन्हें शेड्यूल वन में डाल देते हो, जैसे टाइगर है, लॉयन है, एलिफेंट है। ऐसे जानवर जिन्हें थोड़ा कम प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, इनकी पॉपुलेशन अच्छी खासी है, उन्हें दूसरे शेड्यूल में डाल देते हो। और कम इम्पोर्टेंट है तीसरे में डालोगे, और कम है उन्हें फोर्थ में डाल दोगे। पांचवें में प्लांट है और छठवें में डाला गया है वर्मिन्स को। वर्मिन्स मतलब इन्हें आप ऐसे समझ लो कि ये वो जानवर हैं जो नोइजेंस समस्या क्रिएट करते हैं और हम इनकी हंटिंग कर सकते हैं, इनका शिकार कर सकते हैं, तो वो वर्मिन में डाला गया है। वर्मिन का यहाँ रखना, vermin means any wild animal specified in schedule fifth, पांचवें शेड्यूल की ये है, पांचवी अनुसूची में वर्मिन्स को डाला गया है। अब यहाँ कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं फिर आगे बढ़ेंगे। Wild life act is applicable किसमें? पूरा होल इंडिया आएगा, अब अपना आंसर इसका ए हो जाएगा। स्टफिंग क्या होता है ऑफ वाइल्ड एनिमल, मतलब stuffing of wild animal is animal article, animal trophy, taxidermy. तो यहाँ पर अपने पास वही है टैक्सीडर्मी। एनिमल ट्रॉफी आर्टिकल तो स्टफिंग करने के बाद उसे एज ए यूज किया जा सकता है, लेकिन जो टैक्सी मतलब वो डर्मी वो है, वो पूरा स्टफिंग करना वो टैक्सीडर्मी होता है। ठीक है। According to wild life protection act उन्नीस सौ बहत्तर, the animal article का मतलब क्या होता है इस अधिनियम के तहत? अब ये देखो C G P S C A C F का जो एग्ज़ाम था, इनका बहुत बड़ा सिलेबस था।
बहुत सारे सब्जेक्ट थे इसमें, उसमें Forestry में मुश्किल से 20 क्वेश्चन आने थे, आपको 100 आने, उनके तो 20 ही आने थे। इसके बाद भी वो इस एक्ट में बहुत डिटेल क्वेश्चन पूछ लिया उन लोगों ने, मीन्स यही क्वेश्चन नहीं, काफ़ी जगह पूछा उन्होंने। उनने पूछा था कि, कि एनिमल आर्टिकल इस अधिनियम में जो शब्द है उसका मतलब क्या है। सीधे सा मतलब है एनिमल आर्टिकल का मतलब कि जानवरों को मार के एज ए ट्रॉफी या कुछ भी वस्तु की तरह आप उपयोग कर रहे हो। तो उसका आंसर है ऑब्जेक्ट, जो कि यानी कोई भी, चाहे आपका पालतू जानवर हो या जंगली जानवर, उसको आपने पकड़ के मार दिया उसे या जो भी किया हो, उसको आपने भर भर करके एक वस्तु की तरह उपयोग कर रहे हो, वो जो वस्तु है उसी को हम लोग बोलेंगे एनिमल आर्टिकल, यानी कि जानवर से बनी हुई वस्तु। यहाँ आके अपना चैप्टर 1 जो है वो ख़त्म हो जाता है। अब आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिन पे आपको ध्यान देना है, जिससे कंफ्यूजन क्रिएट ना हो किसी भी कंडीशन में। Wildlife Protection Act लेके आ रहे हैं तो हम लोग पहला चैप्टर जो लेके आएँगे वो तो बहुत जनरल सा होगा, प्रिलिमिनरी वगैरह। अपना काम क्या है, वाइल्ड लाइफ क्राइम जो है उनको कंट्रोल को रोकना है। तो सबसे पहले क्या कंट्रोल कैसे करोगे, सबसे पहले आपको बॉडी चाहिए जो इस क्राइम को रोके। तो चैप्टर 2 जो है उसके अंदर central government, state government, various type की जो है एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज को खड़ी कर देगी। तीसरा जो चैप्टर है उसके अंदर स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट वेरियस टाइप के प्रोटेक्टेड एरिया जो है वो बनाएगी, जैसे national park, wildlife sanctuary, community reserve, conservation reserve, tiger reserve. पहले दो और हुआ करते थे, अ, गेम, गेम एरिया। गेम मतलब ऐसी एरिया जहाँ पर हम जाकर के शिकार वगैरह खेल के मज़े ले सकते थे। तो शिकार वगैरह काम करना उनमें ज़्यादा पुराने शौक वाले, उन्हें इक्यानवे के जो संशोधन था उसमें वो गेम रिजर्व वाली लिस्ट ही हटा दी गई। बोला अब हम जानवरों को ऐसे मरने के लिए थोड़ी छोड़ सकते हैं कि तुम अपने मज़े के लिए जानवरों को मारो। तो ये गेम रिजर्व वाला कॉन्सेप्ट ख़त्म कर दिया कब, 1991 में। तो सबसे पहले अथॉरिटी खड़ी करने वाले हैं, फिर इसके बाद ये करने वाले हैं। अब अगर मान लो यहाँ पर संरक्षण दे दिया है ना, अब मान लो कोई इनका हंटिंग हंटिंग करेगा तो फिर बकाया के जो प्रोविजन है वो इनको रिमेनिंग चीज़ों को रेगुलेट करने से संबंधित होंगे। तो यहाँ पर आपका क्या आ गया, chapter 2, authorities to be appointed, वो अथॉरिटी जिनको अपॉइंट करने की ज़रूरत है। पुराना जो अधिनियम था उसमें क्या था, सबसे पहले सेंटर क्या करेगा, सेंटर अपने स्तर पे करेगा, स्टेट अपने स्तर पे करेगा। सेंटर अपने स्तर पे क्या करेगा, सबसे पहले एक डायरेक्टर को अपॉइंट कर देगा wildlife preservation, director of wildlife preservation.
ठीक है, ये टर्म याद रखना है, director of wild life preservation. ये अभी एक बॉडी आएगी, उसका ये एक्स ऑफिशियो हेड होता है। ये डायरेक्टर कहाँ पर बैठा होगा? सेंट्रल लेवल पे जो मंत्रालय है, मिनिस्ट्री है सेंटर की, वहाँ पर बहुत सारे विषय चल रहे होते हैं। Forestry का एक अलग डायरेक्टर होगा, वाइल्ड लाइफ का अलग है, क्लाइमेट चेंज का अलग है, एजुकेशन रिसर्च का अलग है, इंटरनेशनल रिलेटेड जो मुद्दे हैं, कभी कोप ये सबमिट वो सबमिट, उनके लिए अलग से डायरेक्टर बन रखा है। इस टाइप से सेंटर क्या करेगा, सबसे पहले अपने लेवल पे एक डायरेक्टर अपॉइंट करेगा। अब डायरेक्टर अकेले तो नहीं कर पाएगा ना भाई काम, तो डायरेक्टर उसके लिए जो भी ज़रूरी रिसोर्सेस है, अदर ऑफिस स्टाफ, इसकी अपॉइंटमेंट करेगा सेंटर। इस अधिनियम ने बोल दिया या एक टाइप से इसने सेंटर को बोला है कि ये तुम करोगे, वैसे ही इनने स्टेटों को बोला है तुम क्या करोगे, स्टेट लेवल पे एक chief wild life warden appoint करोगे। यहाँ पर पहले ये हुआ करता था कि वाइल्ड लाइफ वार्डन और chief wild life warden state government appoint करेगी। तो सेक्शन थ्री और सेक्शन फोर, ये सेक्शन थ्री फोर याद रहे तो बढ़िया है, नहीं रहे तो कोई दिक्कत नहीं। ये सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी और ये स्टेट गवर्नमेंट करेगी। अब ये वाइल्ड लाइफ वार्डन और चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन क्या हुआ, जैसे आपका हॉस्टल है, हॉस्टल का जो प्रमुख होता है, लड़का नहीं, वो टीचर, जो आपके टीचर में रहा होगा और उसके पास पूरी इस हॉस्टल की जिम्मेदारी है। मतलब ये जितने भी जानवर हैं उस अपने हॉस्टल में, बच्चे जो हैं वो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, किसकी बीमारी हो रही, किसकी क्या है, कोई लड़ गया झगड़ गया, ये पूरा वार्डन देखता है। मतलब वो सबका जिम्मेदारी वार्डन के पास है। तो ये जंगली जानवरों की जिम्मेदारी उसके पास है। अब हमें अपने ये मत प्रवोक करना कि हमें जंगली जानवर समझने के लिए केवल कि हॉस्टल है तो ये एक बड़ा हॉस्टल है, नेचर वाला है, इसका प्रमुख वार्डन। अब यहाँ होता क्या है कि कोई मान लो नेशनल पार्क है, उसका भी एक वार्डन अपॉइंट कर दिया। एक ही स्टेट में कोई दूसरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, उसका भी एक वाइल्ड लाइफ ये वार्डन अपॉइंट कर दिया। ऐसे पता पड़ रहा एक ही राज्य में पच्चीस वार्डन घूम रहे हैं। बोला तुम कौन हो? बोला हम भी वार्डन है। बोला हम भी वार्डन है। तो सबके अलग अलग एरिया होंगे। तो इन सभी वार्डनों का एक माई बाप मतलब चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन, इनका भी ऊपर का, तो chief wild life warden appoint करेंगे स्टेट गवर्नमेंट और वाइल्ड लाइफ वार्डन। बाद में इन्होंने संशोधन करके कर दिया कि हम एक जिला स्तर पर भी वाइल्ड लाइफ वार्डन अपॉइंट करेंगे। तो इस टाइप से तीन चार पोस्टें हैं, ये स्टेट अपॉइंट करता है, wild chief wild life warden, wild life warden और honorary warden at eight at each district level. ये स्टेट ने किया, ये सेंटर ने कर दिया। फिर आगे के सेक्शन में ये इनके क्या काम करेंगे, कैसे करना है, इतना ये सारी चीज़ें चलती रही इनकी। अब यहाँ एक इशू आया इशू ये आया कि सेंटर गवर्नमेंट है यहाँ पर, क्योंकि वो जनरल Forestry वाला इशू है इसलिए यहाँ पर अपन डिस्कस कर रहे हैं उसे। सेंटर गवर्नमेंट है, उसे मान लीजिए वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड मुद्दों पर कोई कानूनी चीज़ों को ध्यान देना है तो वो कौन देखेगा? या तो सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी मर्जी से करे, उसे कोई बताने वाला, सलाह देने वाली कोई बॉडी नहीं है। एक बॉडी थी, वो थी Indian board of wildlife, Indian board of wildlife, लिख लो, इसे हम लोग आगे पढ़ेंगे लेकिन फिर भी इसे यहाँ याद कर लो। Indian board of wildlife, ये उन्नीस सौ बयानवे में इसे गठित किया गया था, जो कि अपने देश में वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड मुद्दों पर निर्णय देने के लिए, गवर्नमेंट को सजेशन देने के लिए, निर्णय नहीं सजेशन देने के लिए। ये बोर्ड का जो चेयरमैन है उस टाइम पे जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर हुआ करता था, क्योंकि फिर वही पूरा Forestry उसी के अंडर था। बाद में जब मिनिस्ट्री बन गई, अपनी सेपरेट मंत्रालय बन गया Forestry का, तो जो फॉरेस्ट मिनिस्टर था वो इस बॉडी को चेयर करता था। तो केंद्र लेवल पे ये बॉडी एक प्राइम एडवाइजरी बॉडी थी, ये हमेशा एडवाइस दे सकती है, बोल सकती है कि मुझे लगता है कि ये करना चाहिए, करना ना करना ये केंद्र की जिम्मेदारी है। तुम अपने ग्रैंड पेरेंट है, बाबा जी हैं, पिताजी हैं, उनको आप आदेश नहीं दे सकते कि तुम्हें ये करना है। ऐसे आदेश दोगे तो वो बै-, बैड़ लेके आएंगे, वो बड़ा सा लगोदा कूट के रख देंगे, तो वो चीज़ें नहीं होंगी। यहाँ आप उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हो कि आपको ये करना चाहिए, इस फील्ड में ये काम है। लेकिन इस बोर्ड के साथ समस्या क्या थी कि ये एक टाइप से हम लोगों ने खाली पीली का बोर्ड तो बना दिया। इस बोर्ड की हर छः महीने में मीटिंग होनी चाहिए, ऐसा मान के चलते थे ये लोग, लेकिन इसकी छः छः साल आठ आठ साल है मीटिंग ही नहीं होती थी। ऐसा क्यों? क्योंकि ये बॉडी एक वैसी जस्ट एक बॉडी थी, जैसे कोई कमेटी सी बना दी। अब वो कमेटी में जब कोई एक्टिव आ जाए, कोई ऊपर डीजी एक्टिव आ गया तो उसने बोला सबको उस तारीख को आना है, वहाँ पर बोला क्या, बोला नाश्ता पा-, पानी करेंगे, चाय वाय पियेंगे, थोड़ी बहुत बात कर लेंगे। तो ऐसे दो चार साल में कभी कभार बैठ गए। तो इस ये बॉडी कोई डिसीजन ले ही नहीं रही है, पता पड़ रहा है कि दस साल में एक बार बैठी है। अगर ऐसे बैठेगी तो वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड मुद्दे कैसे हैंडल होंगे। तो जब अटल जी आए गवर्नमेंट 2002 में, कब? 2002 में, तो उन्होंने बोला कि भैया भाई वाइल्ड लाइफ का तो ऐसे हैंडल ना हो पाए।
तो सबसे पहले इसको एक कानूनी अमली जामा पहनाने की ज़रूरत है। इसे संवैधानिक यानी कि स्टैट्यूटरी, संविधान में तो नहीं कि लेकिन किसी कानून के तहत इसे हम लोग एक स्टैट्यूटरी दर्जा दे जाए। इसकी स्टैट्यूटरी की हिंदी क्या है वो तो मुझे भी नहीं पता। कुल मिला के ये कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं बोल रहा हूँ मैं, कॉन्स्टिट्यूशनल का मतलब ये टर्म संविधान में यूज होता है तो हम लोग बोल देते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल, जैसे सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, ये, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। ये संविधान के किसी अनुच्छेद से ताकत लेकर के हमने एक अधिनियम बनाया और उस अधिनियम में इसे डाल देंगे तो ये स्टैट्यूटरी है। तो एक इसे स्टैट्यूटरी का दर्जा दिया जाए, यानी कि इसकी जो बातें हैं उन्हें एक टाइप से हम लोग कानूनी अमली जामा पहना दें, जिससे एक तो इसकी बात में ताकत बढ़ जाएगी, दूसरा इसकी जो भी मीटिंग करेंगे, जैसे हमने लिख दिया कि छः महीने में एक मीटिंग होगी, तो अब इसकी मजबूरी है, अब मीटिंग होगी, कौन मेंबर है इसकी, अगर एक बार हमने क्राइटेरिया फिक्स कर दिए तो वो मेंबर रहेंगे। इसमें मान लो दस एक्स मीन्स दस इमिनेंट पर्सन, उस विषय के विशेषज्ञों को दस लोगों को केंद्र सरकार को अपॉइंट करना होगा, तो उन्हें करना होता है, करना पड़ेगा, ये रेगुलर हो जाता है, कंपलसरी हो जाता है। तो उन्होंने क्या किया, इसको स्टैट्यूटरी बनाया 2002 में, और इसका जो नाम है वो Indian board of wild life से बदल के इसका नाम कर दिया गया national board of wild life. क्या कर दिया गया है? National board of wild life. और इसका जो हेड है वो बना दिया गया प्राइम मिनिस्टर को। मतलब पहले फॉरेस्ट मिनिस्टर होता था, अब प्राइम मिनिस्टर हो गया। ये भी अभी भी एडवाइजरी नेचर की है, भले ही प्राइम मिनिस्टर हेड है, सभी कैबिनेट के भी कुछ लोग हो सकते हैं वहाँ पर, लेकिन फिर भी ये एडवाइजरी ही नेचर की है। यहाँ से जो भी डिसीजन आएंगे वो केंद्र सरकार के पास जाएंगे, जहाँ पर फिर प्रधानमंत्री बैठा होगा, वो होगी कैबिनेट, क्योंकि मेन सत्ता है कैबिनेट के पास। ये बॉडी एडवाइज करेगी केंद्र को कि भाई हम ऐसा चाहते हैं, ये होना चाहिए, केंद्र उस पर डिसीजन लेगा कि करना है या नहीं। तो ये अभी भी एडवाइजरी ही है और एडवाइजरी ही रहेगी, यहाँ इसे कंपलसरी नहीं किया जा सकता। हेड कौन है? चेयरमैन। ये बाद में जोड़ा गया। तो इसी में आपको याद रखो सेक्शन थ्री और फोर, ये इतने सेक्शन याद रहे ना रहे कोई दिक्कत नहीं, कम से कम ये पता हो कि कौन कौन क्या चल रहा है। नीचे वाले सेक्शन में पावर है, अपन को ये सेक्शन याद रखने की ज़रूरत ही नहीं है, बस ये थोड़ा पढ़ लो कि हाँ ऐसा कुछ होता है। यहाँ पर बाद में इसी के नीचे इन्होंने नया सेक्शन जोड़ दिया पाँच ए।
पांच ए में इन्होंने क्या जोड़ दिया, national board for wild life. पहले क्या था, Indian board of wild life, कब, बयानवे में, 1952 में। इन्होंने उसका नाम चेंज के बनाया national board of wild life, जो 2002 में कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट किया उसके तहत, और ये अब संशोधन है इफेक्टिव होते होते 2003 हो गई। तो इफेक्टिव कब से हुआ ये बोर्ड वाला, सितंबर 2003 से, तो 2003 से ये इफेक्टिव है, लेकिन अमेंडमेंट 2002 का है, 2002 के नाम से अमेंडमेंट है। तो कई बार आपको पढ़ने में आएगा कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में कब संशोधन किया गया, तो वो आएगा आपको 2003 लिखा मिलेगा वहाँ, ठीक है। इसमें क्या किया गया, एक बोर्ड का गठन किया गया केंद्र स्तर पर। केंद्र पे क्या किया है, national board of wild life, इसका गठन किया गया है। इसका चेयरमैन कौन है, एक तो है प्राइम मिनिस्टर, फॉरेस्ट का जो मिनिस्टर होता है उसे इसका वाइस चेयरमैन बना दिया गया। तीन एमपी, तीन लोकसभा से और दो, मतलब तीन एमपी ले लिए गए, दो लोकसभा से एक राज्यसभा से। जो अपने एनजीओ होते हैं उनसे पांच लोगों को ले लिया गया। दस जो उस सब्जेक्ट के जो इमिनेंट पर्सन हैं, जिन्हें बहुत अच्छी ज्ञान है उस सब्जेक्ट की, फॉरेस्ट से, वाइल्ड लाइफ से, उन लोगों को ले लिया गया। दस ये हैं, पांच एनजीओ के हैं, मतलब एनजीओ के पांच रिप्रेजेंटेटिव, दस इमिनेंट पर्सनैलिटी, तीन लोकसभा राज्यसभा मिनिस्टर और प्रधानमंत्री। इसके अलावा सेक्रेटरी, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो सेक्रेटरी होगा, मेंबर जो नीति आयोग के मेंबर हैं, आर्मी का staff, chief of army staff, इसे यहाँ क्यों रखा गया, क्योंकि वाइल्ड लाइफ बॉर्डर एरिया में भी है। डायरेक्टर जो दुनिया भर की Forestry से रिलेटेड इंस्टीट्यूट हैं, जैसे wild life institute of India, I C F R E, F R I, जो रिलेटेड बॉडी है, wild life institute of India, zoological survey, botanical survey, Indian veterinary research institute, national institute of oceanography, इन सब के जो डायरेक्टर हैं उन्हें इसका एक्स ऑफिशियो मेंबर, यानी कि जो उस सीट पे होगा वो यहाँ पर होगा, हम हर एक बार किसी का नाम नहीं लिखते रहेंगे, तो वो एक्स ऑफिशियो टर्म जोड़ दिया उन्होंने। वो इस टाइप से ये चीज़ें चलती रहेंगी। कुल मिला के यहाँ 48 लोगों की टीम बन जाती है। टोटल कितने बनते हैं, 48। ये हुआ सेंटर पे। अब यहाँ पर जैसे ये पांच रिप्रेजेंटेटिव एनजीओ के होते हैं, ये याद रखना है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दस इमिनेंट पर्सन है। अब जैसे उदाहरण के लिए ये दस लोगों को जिन्हें अपॉइंट किया जाता है, केंद्र सरकार ने मान लो बोला कि भाई ये दस लोग जो पुराने वाले थे, इनका कार्यकाल था तीन साल का, इनका कार्यकाल ख़त्म होने वाला है, कोई नए ढूंढो। डिपार्टमेंट ने ढूंढा, उनने एक लिस्ट बनाई और बोला ये पक्के तीन लोग मिले हैं। उन तीनों लोगों की फाइल आगे बढ़ी, आगे चलती गई। ये जो इमिनेंट पर्सन है ये बचपन में तो होते नहीं है, आधे तो बुढ़ापे में होते हैं। जब तक वो फाइल पहुंचती है, सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है, तब तक पता पड़ता है कि इनमें से दो लोग ख़त्म हो गए।
अब क्या किया जाए, तो न्यूज़ वाले हैं मज़े ले लेते हैं बीच में। तो यहाँ पर इन्हें डाउन टू अर्थ ने एक न्यूज़ की थी कि भाई इन्होंने क्या किया है, सेक्शन फाइव ए के तहत गवर्नमेंट जो है उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कि दस इमिनेंट कंजर्वेटिव जो है उनको अपॉइंट करने की। अब उसमें इनने जैसे अपॉइंट किया minister name deceased ornithologist as a member of national board of wild life. इनका कहना था कि ये फॉरेस्ट मिनिस्टर है, उसने अभी नोटिफाई किया है एक इमिनेंट ऑर्निथोलॉजिस्ट को, वो तो चार महीने पहले मर चुका है। बोला तुम ऐसे मरे हुए आदमी को यहाँ इस बॉडी में डाल रहे हो। अब होता क्या है कि उसे नहीं पता पड़ता है, देश में इतनी भीड़ भाड़ है, 130 करोड़ है, कौन कब निकल रहा है, नहीं रहता है सिस्टम में, नहीं चीज़ें आ पाती हैं। तो तब तक ये ऑर्निथोलॉजिस्ट मतलब जो बर्ड एनिमल, जो चिड़िया वगैरह है उनकी स्टडी करते हैं, ऑर्निथोलॉजी बर्ड्स की स्टडी, ये टर्म याद रख लो, ऑर्निथोलॉजिस्ट बर्ड्स की स्टडी। तो ये याद रहेगा कि ऐसे दस पर्सन अपॉइंट करती है और पांच एनजीओ से होते हैं। अब ये तो रहा सेंटर लेवल पे, यहाँ पर स्टेट लेवल पे भी प्रोविजन है। यहाँ पर ये याद रखना है, यहाँ पर कौन सा सेक्शन है, फाइव ए। मैंने अभी आपको यहाँ पर ये नहीं बोला कि आपको ये सेक्शन याद ही रहे, तीन चार याद रहे बढ़िया, नहीं रहे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन यहाँ फाइव ए याद रखो। और फाइव बी ये किसके लिए है, स्टेटों के लिए। सॉरी मैं गलत बोल गया, फाइव ए में हमने ये नेशनल बॉडी बना दी। अब बॉडी हर छोटे छोटे काम थोड़ी करती रहेगी। मान लो बोला कि आ, ये नॉर्थ इंडिया प्लान है, गंगटेक प्लान है, इसमें कोई समस्या है वाइल्ड लाइफ की, इस पर काम करो, तो ये थोड़ी कि ये बॉडी हर बार सुबह शाम बैठती रहेगी वहाँ। ये क्या करते हैं, कुछ छोटी छोटी कमेटी बना देती हैं कि ठीक है तुम नॉर्थ वाले मुद्दे को देख लोगे, इन्हीं की जो बॉडी है बोला इनमें से तुम चार लोग आ जाओ, कुछ इमिनेंट पर्सन पहले से, तुम चार लोग इनके साथ कोऑर्डिनेट करके ये यूपी वाले मुद्दे को देखोगे। तो ऐसे पांच लोगों को एक टारगेट दे दिया, ये पांच लोगों को ये टारगेट दे दिया। इस टाइप से छोटी छोटी स्टैंडिंग कमेटी बना करके ज़रूरत के हिसाब से काम निपटाते हैं। तो बाद में स्टैंडिंग कमेटी वगैरह ये बना दिया जाए। इसमें यही बोला गया है कि ये जो बोर्ड है वो स्टैंडिंग कमेटी के माध्यम से काम करेगा। आगे के में इनकी ताकत दे दी गई कि ये क्या काम करेंगे। कुल मिला के ये है कि सेंट्रल लेवल के लिए जितनी भी नीतियाँ जो भी हैं सारी जिम्मेदारियाँ इसके पास दे दी गई। केंद्र सरकार को ये समझ में आ गया कि वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड हमारे पास पहले ही बहुत सारे मुद्दे हैं, ये वाइल्ड लाइफ हम हैंडल नहीं कर पाएंगे। तो उनने क्या किया कि पूरे जितने भी वाइल्ड लाइफ के जो भी मुद्दे थे इस कमेटी को सुपुर्द कर दिए। भाई अब ये तुम्हारी जिम्मेदारी है कि कौन सा वन्य जीव से संबंधित कोई अधिनियम है, कुछ भी है, उसमें कोई भी बदलाव करने की ज़रूरत है तो तुम सजेस्ट करोगे, हम हम कर देंगे।
उसमें कुछ भी चेंज करना है, कोई नया कानून ले आना है तुम बना लो, कैसा कानून रहेगा पूरा खाका बना दो, हमें दे दो, हमें सही लगेगा हम कर देंगे। कोई नीति है, पॉलिसी है, उसमें कोई संशोधन करना है, ऊंच नीच करना है, तुम सजेस्ट कर दो, हम देख लेंगे। पुरानी नीति में कोई समस्या आ रही वो भी तुम ही इवेल्युएट करो और उसमें कुछ संशोधन की ज़रूरत है वो बता दो, हम कर देंगे। इस टाइप से पूरी ताकत इस कमेटी को दे दी गई। और वैसे भी जब प्रधानमंत्री हैं उसके चेयरमैन, तो कोई बड़ी बात नहीं है उसमें। तो ये सारे उसके फंक्शन हैं, इनकी ये याद रखने की हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मेन मुद्दा आता है सेक्शन सिक्स। जैसे हम लोगों ने वहाँ पर नेशनल लेवल पे किया, national board of wild life, वैसे ही हम लोग स्टेट पे बनाएंगे। यहाँ पर क्या बनेगा, state board of wild life. इसका जो हेड है वो कौन बनेगा, चीफ मिनिस्टर। इसमें भी बहुत सारे लोग होंगे, टोटल कुल मिला के यहाँ इकतीस सी जी एम, ये टोटल इकतीस लोग हैं जो इसके सदस्य होंगे। एक बार काउंट कर लेना है, इसमें कहीं गड़बड़ ना हो। वहाँ पर फोर्टी एट है, यहाँ इकतीस है। वहाँ प्रधानमंत्री है, यहाँ मुख्यमंत्री है। वो सेक्शन फाइव ए है, ये सिक्स है, फाइव नहीं है वो, वो बोर्ड वाला फाइव ए, क्योंकि बाद में ऐड किया गया ना, फाइव के नीचे जोड़ दिया उन्होंने, तो वो फाइव ए है और ये सिक्स है। ठीक है, अब कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। Indian board of wild life was constituted. Indian board of wild life का गठन कब किया गया था? बात ये फिफ्टी टू में। Indian board of wild life was set up by the government in the year बयानवे में। Indian board of wild life is headed by, उस टाइम पे इस बोर्ड का जो हेड करता था वो करता था एग्रीकल्चर का मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर। अब बाद में क्या हुआ कि जब एग्रीकल्चर के कंपेयर में फॉरेस्ट जब अलग हो गई तो फॉरेस्ट का जो मिनिस्टर है वो इसे हेड करने लगा था। Indian board of wild life की बात चल रही है यहाँ। भले क्वेश्चन अभी रिसेंटली है दो हज़ार बाईस का ही, अभी आ, शायद बीस जनवरी या दस जनवरी को हुआ था अभी दो हज़ार तेईस में, लेकिन इन्हें भाई Indian board of wild life पूछा है तो वही करना है। कौन करता था? ये मिनिस्टर करता था उसमें। अब आप प्राइम मिनिस्टर का कोई मतलब ही नहीं है, वो बोर्ड पुराना था। अब जब आपसे मुद्दा आता है नेशनल बोर्ड लिखे तब आप चलेगी यहाँ। Wild life protection act nineteen seventy two was amended in to make national board of wild life a statutory body. वन्यजीव संरक्षण अधिनियम में कब दो हज़ार दो में संशोधन किया गया कि जिससे उसे हम स्टैट्यूटरी एक टाइप से लीगल दर्जा दिया जा सके।
ठीक है, यहाँ पर वही लिखा है कि ये अमेंडमेंट 2002 नोटिफाई किया गया जनवरी 2003 में। हालांकि यहाँ पर थोड़ा कंफ्यूजन क्रिएट किया हो जाता है कि भाई अमेंडमेंट जो है वो हम 2002 का माने या 3 का, क्योंकि ये आया तो 2002 में था और नोटिफाई 2003 में हुआ, तो टेक्निकली तो ये 2003 का अमेंडमेंट है, लेकिन क्योंकि एक्ट सीधा सीधा बोल देता अमेंडमेंट एक्ट 2002, तो फिर अपन को 2002 पर ही जाना पड़ता है। नेक्स्ट है national board for wildlife come into effect from, ये बोर्ड कब से एक्टिव हो गया, जैसी नोटिफिकेशन हुआ तो ये कब आया, 23 में। अब इसमें मैं खुद कंफ्यूज हूँ, शायद 21 सितंबर है, 22 सितंबर है 2003। यहाँ पर इन नोटिफिकेशन में इसमें लिख रखा होगा, आ, इसमें वो सितंबर आपके नोट्स वगैरह में लिखा हुआ है। National board of wildlife was constitute under किस सेक्शन के अंदर, सीधा सा पाँच ए के अंदर इसे गठित किया गया है। National board of wildlife institute has headed by, बहुत सारे क्वेश्चन आए जिनने हेड पूछा, सीधा सा है वो सेंटेंस को घुमाए फिराएंगे, कुछ लिख देंगे, इस टाइप के भी क्वेश्चन आए हैं, यहाँ एक्सप्लेन करना संभव नहीं है। उसमें चार पांच सेंटेंस होंगे, बोला कौन सा इनकरेक्ट है। इसमें दस इमिनेंट पर्सन होते हैं, पांच एनजीओ के पर्सन होते हैं, इसका हेड है वो चीफ जस्टिस होता, गलत हो गया, प्रधानमंत्री होता, खत्म काम, तो वही प्रधानमंत्री वाला इसमें आ गया। For wildlife administration every state must constitute, wildlife संरक्षण के लिए हर स्टेट को कम से कम क्या करने की ज़रूरत है, उनके लेवल पे जो भी वाइल्ड लाइफ एडवाइजरी बॉडी की जो है उसके गठन की ज़रूरी है। ठीक है। For the function of wildlife advisory body, wildlife advisory के बॉडी के क्या फंक्शन है, सीधी सी बात है वो स्टेट लेवल पे स्टेट गवर्नमेंट को एडवाइज करती है कि आपको क्या करना चाहिए, कौन से एरिया का साइज बढ़ाना है, कम करना है, जो भी काम है वो सब कुछ वही करेगी। Select area to declare as national park and sanctuary, ये सिलेक्ट एरिया कर सकती है, एरिया सिलेक्ट कर सकती है कि भाई इसे नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाया जाए, लेकिन नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इसी एक्ट के अंदर बनेंगे। ये सिलेक्ट एरिया टू भी डिक्लेयर्ड करना चाहिए, टू बी डिक्लेयर किया जाए, लेकिन करेगी स्टेट गवर्नमेंट, ये नहीं करेगी, वो केवल एरिया सिलेक्शन तक सीमित हो सकती है। दूसरा गाइड सेंटर एंड स्टेट, अब यहाँ पर क्वेश्चन देखो, वाइल्ड लाइफ एडवाइजरी बॉडी ये कहाँ स्टेट लेवल पे है और ये बात कर रही है कि ये सेंटर को गाइड करेगी, ये तो संभव ही नहीं है। स्टेट को गाइड कर सकती है, सेंटर को गाइड नहीं करेगी, तो ए गलत हो गया, बी सही है, तो ओनली बी। अब अपना देखते हैं चैप्टर थ्री।